दोस्तों YouTube में अगर CTR को इंक्रीज करना है तो YouTube में जो वीडियो ऐड है उसकी थंबनेल को चेंज कर देना चाहिए, ऐसा बहुत सारे यूट्यूबर्स जो हैं वो कहते हैं। बट अगर यहाँ पे मैं अपनी बात करूँ तो जस्ट थंबनेल चेंज करने से CTR ग्रो नहीं करता। CTR को ग्रो करने के लिए डिफरेंट मेथड होते हैं, डिफरेंट ट्रिक्स होती हैं, डिफरेंट फंडामेंटल्स होते हैं, जिसके बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। इसके साथ इस चीज़ के ऊपर भी हम बात करेंगे कि कैसे आप CTR को चेंज कर सकते हैं, कैसे CTR को इंक्रीज करने से आपके व्यूज़ आएंगे और आपके सब्सक्राइबर्स भी गेन होंगे। अगर तो आप चाहते हैं डिटेल के साथ CTR को समझना तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखेगा। हेलो गाइस, मैं हूं अदनान, आप देख रहे हैं technical ustadji यूट्यूब चैनल को। तो चलते हैं टेक्नोलॉजीज की दुनिया में।
सब्सक्राइब करें technical ustadji यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आज के यंगेस्ट यूट्यूबर्स हैं, जो कि 2024 के यूट्यूबर्स हैं। जो भी मैं आज की इस वीडियो में बातें करने वाला हूँ, इस बातों को फॉलो अप आपने करना है और अपने चैनल के ऊपर आपने अप्लाई करना है। डेफिनेटली 100% गारंटी के साथ आपका चैनल ग्रो करेगा, आपके सब्सक्राइबर ग्रो करेंगे, आपके व्यूज़ ग्रो करेंगे, आपका CTR ग्रो करेगा। दोस्तों सबसे पहले हम जानने की ये कोशिश करेंगे कि CTR होता क्या है, कैसे ये काम करता है, कैसे हम CTR को समझ के CTR के ऊपर अपनी इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, CTR को ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों इससे पहले अगर आप चैनल के ऊपर नहीं हो तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज के रिलेटेड वीडियोस, टिप्स, ट्रिक्स और हैक्स के रिलेटेड वीडियोस डेली बेस के ऊपर अपलोड होती हैं। और बेल आइकन को प्रेस लाजमी कीजिएगा, क्योंकि जब भी मेरी कोई न्यू वीडियो आए तो आप तक उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों CTR का फुल फॉर्म होता है Click Through Rate, यानी कि जो वीडियो या जो थंबनेल जो आपने बनाया लगाया, इसका मतलब ये होता है कि कितने लोगों ने आपकी वीडियो को देखा, उनको पता चला कि आपने अपने चैनल के ऊपर कोई न्यू वीडियो अपलोड की है। इसके अलावा ये होता है कि प्ले करके कितने लोगों ने वॉच किया, इसके अलावा जो वीडियो है वो कितने लोगों ने देखा। यही हो सकता है कि थंबनेल को देख लिया हो, यही हो सकता है कि टाइटल को देख लिया हो। अब जो देखा कैटेगरी आती है उसमें है इंप्रेशन। बेसिकली फ्रेंड्स यूट्यूब क्या करता है कि अगर आपका चैनल ओल्ड है तो आपके पास डेफिनेटली ऑडियंस भी होगी, और अगर आपका चैनल न्यू है तो डेफिनेटली आपके पास ऑडियंस नहीं होगी, या कुछ होगी या कम होगी। तो आपने इसके साथ अपनी वीडियो को SEO भी किया होगा। तो जो SEO किया होता है वीडियो में उसकी बेस्ड के ऊपर या जो ऑडियंस होती है उसकी बेस्ड के ऊपर YouTube 100 लोगों को, 50 लोगों को, 20 लोगों को आपकी वीडियो का इंप्रेशन भेजता है, या आपकी वीडियो को टाइटल, डिस्क्रिप्शन या थंबनेल उससे शो आउट करवाता है कि इस बंदे ने ये वीडियो बनाई है। अब यहाँ पे जो बंदे वॉच नहीं कर रहे इसकी बात हम बाद में करेंगे, बट यहाँ पे जिस पर्सन के पास आपकी नोटिफिकेशन आई, उसने क्लिक किया या वहां पे ऑटो प्ले हो गया, तो ये हो जाता है एक तरह का CTR।
दोस्तों एक और सिंपल एग्जांपल से हम समझने की कोशिश करते हैं। यूट्यूब ने 100 लोगों के पास आपकी वीडियो भेजी, उसमें से 10 लोगों ने आपकी वीडियो को देखा, उसको वॉच किया, उसको सुना, तो आपका जो CTR स्कोर होता है वो होता है 10। अब दोस्तों पहले टाइम में क्या होता था, let's suppose कि आपका एक टेक का चैनल है और वहां पे आपके पास 5 लाख सब्सक्राइबर्स हैं और आपके पर वीडियो के ऊपर 5000 6000 व्यूज़ जो हैं वो आ ही जाते हैं। तो जैसे ही आप स्टार्टिंग के ऊपर वीडियोस डालेंगे तो 5000 व्यूज़ आ रहा है, 6000 आ रहा है, 4000 आ रहा है, तो यहाँ पे जो CTR स्कोर होता है वो 12% होता है, 15% होता है, 14% होता है। तो यहाँ तक आपको CTR स्कोर इसका मिल सकता है। अब यहाँ पे आपने एक चीज़ को समझना है कि आपने वीडियो डाली 10, 10 में से एक वीडियो आपकी वायरल होगी और बहुत ही ज़्यादा वायरल हुई है, जिसके ऊपर आपके पास बहुत सारे सब्सक्राइबर्स, बहुत सारे व्यूज़ और बहुत सारे कमेंट्स जो हैं वो डेली बेस के ऊपर गिरते जा रहे हैं। अब जैसे ही यहाँ पे YouTube को पता चलता है कि ये वीडियो लोग पसंद कर रहे हैं तो YouTube उसको रिकमेंडेशंस में भी देता है, सर्च में भी देता है। इसके अलावा बहुत सारे उसके डिफरेंट मेथड्स होते हैं जहां से YouTube जो है आपकी वीडियो को मज़ीद बूस्ट करता है और ऑडियंस की जितनी भी परफॉर्मेंस होती है आपकी वीडियो के अगेंस्ट, उसके रिलेटेड आपका CTR काउंट होता रहता है। अब यहाँ पे बहुत सारे चांसेस होते हैं कि जब आपकी वीडियो वायरल हो रही होती है, बहुत सारे उसके ऊपर ऑडियंस आ रही होती है, सब्सक्राइबर्स आ रहे होते हैं, तो वहाँ पे जो CTR स्कोर होता है वो डाउन हो जाता है। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे गलती करते हैं कि उसकी जो थंबनेल होता है उसको चेंज कर देते हैं। हमारा जो डाउन होता CTR है वो ग्रो हो जाएगा और हमारा CTR भी अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे आपने थोड़ी सी बात को समझना है कि यहाँ पे अगर हम CTR को छेड़ते हैं तो CTR शायद थोड़ा बहुत उसमें फ़र्क आए, बट 100% डेफिनेटली उसमें फ़र्क नहीं आता। CTR की वजह से आपकी वीडियो मजीद बूस्ट नहीं करेगी। अब यहाँ पे हम समझते हैं कि CTR को कैसे हमने मैनेज करना है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स CTR को अच्छे से हम समझने की कोशिश करते हैं कि CTR से हमने बेनिफिट कैसे लेना है। यहाँ पे let's suppose आप करें कि आपने एक वीडियो बनाया, उसको आपने सेंड किया YouTube के ऊपर, तो उसका इंप्रेशन जो है वो बहुत सारे लोगों के पास गया जो कि आपकी अपनी ऑडियंस है। अब यहाँ पे जो आपकी अपनी ऑडियंस है या बाकी YouTube की ऑडियंस है, वो आपकी वीडियो को अगर देखती है तो किन किन चीज़ों से देखती है। जब आपने वीडियो को अपलोड किया तो सबसे पहले जो ऑडियंस थी उसके पास गया उसका टाइटल, थंबनेल और उसका कुछ टाइम ड्यूरेशन जो है वो गई, जिसके अकॉर्डिंगली उन्होंने उसका फीडबैक दिया और उस वीडियो को देखा। बट यहाँ पे जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है CTR की, वो यही होती है कि आपका टाइटल, अगर आपका टाइटल रैंकेबल होगा, अगर आपका टाइटल ट्रेंडिंग होगा, अगर टाइटल वो होगा जो कि आपकी ऑडियंस को रिक्वायर्ड है, तो वो आपकी वीडियो को लाजमी वॉच करेगी। अब यहाँ पे दो तीन चीज़ों को आप माइंड में रखिएगा जब भी आपने अपनी वीडियो को अपलोड करना है या CTR को आपने मद्देनज़र रखना है कि सबसे पहली चीज़ आपने देखनी है कि उस वीडियो का टॉपिक कौन सा होगा, उसके बाद आपने थंबनेल के ऊपर फोकस करना है, फिर ही आपका CTR जो है वो बेटर रहेगा, फिर ही आपकी ऑडियंस एंगेज होंगी। बट यहाँ पे अगर देखें कि आपका चैनल है टेक का, आप उसके ऊपर पोइट्री की वीडियो डाल रहे हो, आप कोई और वीडियो डाल रहे हो, थंबनेल भी वो है, तो आपका जो CTR है वो डेफिनेटली डाउन ही होगा, वो इंक्रीज नहीं हो सकता। तो अगर दोस्तों आप चाहते हैं अपने CTR को इंक्रीज करना, अपने इंप्रेशंस को इंक्रीज करना, अपने व्यूज़ को इंक्रीज करना, सब्सक्राइबर्स को इंक्रीज़ करना या वॉच टाइम को इंक्रीज़ करना। तो आपने फोकस करना है सबसे पहले टॉपिक के ऊपर, उसके बाद थंबनेल के ऊपर, उसके बाद एसईओ के ऊपर। तो डेफिनेटली आपकी जो वीडियो है वो भी सर्च में जाएगी और बहुत सारी आपकी ऑडियंस जो है वो इंक्रीज़ होगी और आपका चैनल भी ग्रो होगा। दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप चाहते हैं इस चैनल के साथ कनेक्टेड होना तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। अपना ख्याल रखें। Thank you for watching. कोई भी क्वेश्चन हो तो comment सेक्शन में आप बता सकते हैं, मैं उसका जवाब आपको लाजमी दूंगा।